गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम Chapter-11 में सीखेंगे कि अगर आपके पास Area है और ब्रेड्थ है तो आप लेंथ कैसे फाइंड कर सकते हैं, और अगर Area है और लेंथ है तो ब्रेड्थ कैसे फाइंड कर सकते हैं। सो ए नंबर में क्या दिया हुआ है, Area क्या दिया हुआ है 400 स्क्वायर मीटर, और ब्रेड्थ कितना दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर। तो इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है। तो हमारे पास क्या क्या है, Area is equal to 400 square centimetre and breadth is equal to 16 centimetre. तो इसका फॉर्मूला होता है length is equal to area by breadth. So ऊपर आपको Area लिखना है जो कि 400 है और ब्रेड्थ कितना दिया हुआ है 16। अब आपको 400 को 16 से डिवाइड करना है। तो कैसे डिवाइड कर सकते हैं, 400 डिवाइडेड बाय 16। तो हम क्या ले सकते हैं 16 के टेबल में, 16 के टेबल में हमें 40 चाहिए तो 40 तो नहीं है, तो हम क्या ले सकते हैं 16 टू ज़ा 32। देन हम माइनस करेंगे, 0 को 10 बनाएंगे एंड 4 को 3, क्योंकि 0 में से 2 माइनस नहीं होता। देन हम 0, 10 में से 2 माइनस करेंगे तो क्या आएगा 8, और 3 में से 3 जाएगा तो 0। अब हम इस 0 को नीचे उतारेंगे। अब क्या चाहिए हमें, 80 चाहिए, तो कौन से नंबर में आता है 16 फाइव ज़ा 80। सो हम क्या लिखेंगे 16 फाइव ज़ा 80। तो हमारा आंसर क्या हो गया 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट बी नंबर में क्या है, Area is equal to 696 square metre and breadth is equal to 12 metre. तो सबसे पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे length is equal to area by breadth. So area क्या दिया हुआ है 696 एंड ब्रेड्थ क्या दिया हुआ है 12 मीटर। सो हम क्या करेंगे 696 को किसे डिवाइड करेंगे 12 से। सो 12 के टेबल में 69 आता है क्या, नो। हम क्या ले सकते हैं 12 फाइव ज़ा 60, देन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा 9, 6 में से 6 गया 0। अब हम 6 को नीचे उतारेंगे। अब 12 के टेबल में 96 कौन से नंबर में आता है, 8 टाइम में। सो हम क्या लेंगे 12 एट ज़ा 96, माइनस कर देंगे। देन क्या हो जाएगा ये आंसर हमारा 58 मीटर। इसी तरीके से सी नंबर का और डी नंबर का आपको सेल्फ सॉल्व करना है। सी नंबर में क्या दिया हुआ है, Area is equal to 2100 square metre and breadth is equal to 30 metre. D number में Area is equal to 24 square metre and breadth is equal to 400 centimetre. आपको ध्यान रखना है इसको सॉल्व करते समय कि आपको मीटर को पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना होगा, देन आपको डिवाइड करना पड़ेगा। तो 1 मीटर इज इक्वल टू क्या होता है 100 centimetre. So 25 square metre is equal to क्या हो जाएगा 24 मल्टीप्लाई बाय 100। देन जब आप कन्वर्ट कर लेंगे उसके बाद ही आप फॉर्मूले के अकॉर्डिंग डिवाइड करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है? Find the breadth of the rectangle whose, that means हमें यहाँ क्या फाइंड करना है? ब्रेड्थ। सो ए नंबर में क्या है? Area is equal to 1380 square metre and length is equal to 60 metre. तो सबसे पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे breadth is equal to area by length. So area आपके पास क्या दिया हुआ है? 1380 एंड लेंथ क्या दिया हुआ है? 60। दैट मीन्स हमें 1380 को डिवाइड किससे करना है? 60 से। अब 6 के टेबल में एक एक जीरो लगा देंगे तो 60 का टेबल बन जाएगा। सो 6 के टेबल में हमें क्या चाहिए? 13 आता है क्या? नहीं। सो हम क्या फाइंड करेंगे? 138। तो हम क्या ले सकते हैं? 2 टाइम ले सकते हैं। तो 2 टाइम में क्या हो जाएगा? 60 टू ज़ा 120 हो जाएगा। देन हम इसको माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? 8 में से 0 गया 8, 3 में से 2 गया 1, एंड देन हम 0 को नीचे उतारेंगे। यहाँ 1 माइनस 1 क्या हो जाएगा? 0। अब हमें क्या चाहिए? 180 चाहिए। तो 60 के टेबल में 180 कहाँ आता है? 3 टाइम। 63 ज़ 180। तो हमारा आंसर क्या हो गया? 23। सो हम क्या लिखेंगे? 23 मीटर। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है? Area is equal to 66 square metre, length is equal to 1100 centimetre. मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था, अगर एक मीटर में है और दूसरा सेंटीमीटर में है तो आपको मीटर में, मीटर को पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो हम क्या कर सकते हैं? 1 metre is equal to 100 centimetre. So सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? 1 metre is equal to 100 centimetre. हमें किसको कन्वर्ट करना है? 66 स्क्वायर मीटर को कन्वर्ट करना है। सो 66 मल्टीप्लाई बाय क्या कर देंगे? 100। सो क्या हो जाएगा? 6600 सेंटीमीटर। अब एरिया का मेजरमेंट क्या हो गया? 6600। सो फॉर्मूला क्या लिखेंगे? Breadth is equal to area by length. तो एरिया क्या हो गया है? 6600 बाय लेंथ क्या दिया हुआ है? 1100। ये जीरो से ये जीरो कट जाएंगे ऊपर नीचे और इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। दैट मीन्स हमारा आंसर क्या आएगा? 6 सेंटीमीटर। इसी तरीके से सी नंबर और डी नंबर आपको सेल्फ सॉल्व करना है। सी नंबर में दिया है area is equal to 2600 square metre, length is equal to 2 metre. आपको 2 मीटर को सेंटीमीटर में पहले कन्वर्ट करना है। एंड देन डी नंबर में दिया है area is equal to 45 square metre and length is equal to 900 centimetre. यहाँ पे आपको एरिया को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो 45 को आपको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जो आंसर आएगा उससे आपको 900 को 900 से उसको डिवाइड करना रहेगा।
अब आपके Maths मैजिक बुक में 148 नंबर के पेज में ए नंबर का क्वेश्चन दिया हुआ है, Arbaaz plans to tile his kitchen. Arbaaz को अपने किचन के फ्लोर में क्या सेट करना है, क्या फिट करनी है? टाइल्स फिट करनी है। Floor with the green square tiles. किससे? ग्रीन स्क्वायर टाइल्स के। टाइल्स का शेप क्या होगा? Square. Each side of the tile is 10 centimetre और हर जो टाइल है उसका जो साइड है वो कितना होगा? 10 centimetre. His kitchen is 220 centimetre in length. उसका जो किचन है उसकी लेंथ कितनी है? 220 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ कितना दिया हुआ है? 180 सेंटीमीटर। अब पूछा है how many tiles will he need, उसे इसको कवर करने के लिए कितने टाइल्स की जरूरत है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे साइड ऑफ स्क्वायर टाइल। तो स्क्वायर टाइल का साइड कितना दिया हुआ है? 10 सेंटीमीटर। अब हम क्या निकालेंगे? एक टाइल का एरिया निकालेंगे। तो क्या लिखेंगे? Area of square tile is equal to, क्या होता है उसका फॉर्मूला एरिया ऑफ स्क्वायर का? Side multiply side. So side क्या है? 10 है। सो 10 मल्टीप्लाई 10, 10 मल्टीप्लाई 10 क्या हो जाएगा? 100। तो टाइल का, वन टाइल का एरिया क्या हो जाएगा? 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्वेश्चन में आगे क्या बोला था कि जो किचन है उसका फ्लोर का लेंथ और ब्रेड्थ क्या है? 220 सेंटीमीटर और 180 सेंटीमीटर। सो हम क्या निकालेंगे? Area of rectangular kitchen. So area of rectangular kitchen is equal to rectangle shape का एरिया कैसे निकाला जाता है? Length multiply breadth. So length क्या है उसका? 220 एंड ब्रेड्थ क्या है? 180। जब हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा three thirty nine thousand six hundred. ये क्या हो गया? Area of rectangular kitchen, kitchen के फ्लोर का एरिया हो गया। अब हमें क्या फाइंड करना है? Number of tiles he need. उसके लिए क्या करना पड़ेगा? किचन का जो फ्लोर का एरिया है उससे हमें, उसको हमको डिवाइड करना पड़ेगा किससे? टाइल के, वन टाइल के एरिया से। सो हम क्या लिखेंगे? Number of tiles he need is equal to, क्या आया है? जो किचन का फ्लोर है उसका एरिया क्या है? 39,600 और टाइल का एरिया क्या है? 100। अब ऊपर नीचे ये जीरोस कट जाएंगे तो आपके पास क्या बचेगा? नीचे के वन की कोई वैल्यू नहीं होती, आपके पास क्या बचेगा? 396। तो हमें कितने टाइल्स चाहिए? 396।
अब आपके बुक में दो और क्वेश्चन दिए हैं, बी नंबर और सी नंबर। इन दोनों को आपको सेल्फ सॉल्व करना है। बी नंबर में क्या पूछा है? The fencing of a square garden is 20 metre in length, how long is one side of the garden. अगर किसी स्क्वायर शेप्ड गार्डन का फेंसिंग जो है वो 20 मीटर लेंथ में है तो हमें क्या निकालना है? How long is one side of the garden, garden के एक साइड का लेंथ निकालना है। सी नंबर में पूछा है a thin wire 20 centimetre long is formed into a rectangle. एक 20 सेंटीमीटर लंबे वायर को किसमें चेंज किया गया, किसमें फॉर्म किया गया? रेक्टेंगुलर शेप में। If the width of this rectangle is 4 centimetre, अगर इसका विड्थ 4 सेंटीमीटर है तो आपको इसका क्या निकालना है? लेंथ निकालना है। ये दोनों क्वेश्चन आपको सेल्फ सॉल्व करना है और सॉल्व करने के बाद इसका पिक खींच के आपको ग्रुप में कल तक सेंड करना है।